हिंदू धर्म में दान देना बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। कहते हैं कि दान देने से पुण्य मिलता है, लेकिन कई बार लोग ऐसी चीज़ों का दान कर देते हैं जिससे पुण्य मिलने की जगह नुकसान मिलता है। तो आज की वीडियो इसी टॉपिक पर है कि किन चीज़ों का दान करना चाहिए और किन चीज़ों का दान नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारी वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक करने से ही हमारा हौसला और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले चीज़ है प्लास्टिक की चीज़ें। कभी भी प्लास्टिक की चीज़ें किसी को दान नहीं देनी चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक की चीज़ें दान करने से बिजनेस में काफ़ी नुकसान होता है। दूसरी चीज़ है झाड़ू। झाड़ू को कभी किसी को दान ना करें। झाड़ू दान करने से माँ लक्ष्मी नाराज़ हो जाती हैं और पैसे के घर में कमी आ जाती है, इसलिए झाड़ू कभी किसी को दान ना करें। शास्त्रों के अनुसार स्टील के बर्तनों को भी दान करने से घर में सुख शांति खत्म हो जाती है, इससे काफ़ी नुकसान होता है। चौथी चीज़ है फ्रेंड्स, अपने पहने हुए कपड़े। अपने पहने हुए कपड़े किसी पंडित को दान नहीं करने चाहिए। हाँ, ये कपड़े आप किसी गरीब को दे सकते हैं। अगर किसी पंडित या संपन्न व्यक्ति को ये कपड़े देंगे आप तो ये ये अशुभ माना जाता है। पांचवा है फ्रेंड्स, बासी खाना। शास्त्रों के अनुसार खाना दान करना बहुत ही पुण्य का काम होता है, लेकिन अगर खराब या बासी खाना दान करने करेंगे तो ये परिवार में बीमारी ला सकता है, इसलिए कभी किसी को बासी खाना या खराब खाना नहीं दान करना चाहिए। छठा है खराब या इस्तेमाल किया गया तेल। वैसे तो तेल दान करना शनि की शांति के लिए बहुत ही अच्छा होता है, लेकिन कभी किसी को उपयोग किया हुआ या खराब तेल ना दान करें। सातवीं चीज़ है फटी हुई कॉपी किताबें। कॉपी किताब का दान बहुत ही शुभ होता है, लेकिन ध्यान रहे कॉपी किताब फटी ना हो, ऐसा करने से काम में भारी नुकसान होता है।
तो फ्रेंड्स, ये थी दान देते समय ध्यान देने वाली बातें। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना तो बिल्कुल भी ना भूलें।